India में petrol prices, ना सिर्फ petrol इवन diesel prices बहुत ज़्यादा क्यों हैं और इसका solution in the near term क्या हो सकता है, तो काफ़ी कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। A lot to know, a lot to discuss as always, but before we begin एक क्वेश्चन मैं यहाँ पे आपसे पूछूंगा, एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स ये कौन प्रिपेयर करता है? ये है यहाँ पे आपकी options, World Bank, World Economic Forum, UNDP मतलब कि यूएन डेवलपमेंट प्रोग्राम या फिर एशियन डेवलपमेंट बैंक। सही उत्तर मैं आपको दूंगा इसका वीडियो के एंड में, सो अटेंड करिए इस क्वेश्चन को in the comment section below. ना दुनिया भर में आप अगर देखोगे तो पेट्रोल के बिल्कुल डिफरेंट प्राइस आपको मिलेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख पाओगे आर्टिकल है, वेनेजुएला में एक लीटर तेल बिक रहा है वन रुपी फोर्टी फाइव पैसे का। यहाँ पे आप देख पाओगे ये लिस्ट एक्चुअली जो इसकी प्रॉपर वेबसाइट है, ये मैं आपको दिखाता हूँ। सो यहाँ पे आप देख पाओगे वेनेजुएला में ऑयल का प्राइस है for one litre around one rupees forty four forty five पैसे। Iran में ये प्राइस है चार रुपये चार पैसे के आसपास। और फिर आप अगर देखोगे तो बाकी कंट्रीज़ में for example Qatar, Sudan, Kuwait, ये प्राइस रफली है पच्चीस रुपये के आसपास। फिर नीचे अगर हम स्क्रॉल करें तो यहाँ पे आपको दिखेगा रशिया, रशिया में प्राइस है अराउंड फोर्टी सिक्स रुपीज़। पाकिस्तान में इंडियन रुपीज़ के हिसाब से प्राइस है फिफ्टी वन रुपीज़। हाँ, पाकिस्तानी रुपी के हिसाब से आप अगर देखोगे तो ये प्राइस बनेगा करीब आप कह सकते हैं एक सौ ग्यारह, एक सौ बारह रुपये के आसपास। और इंडिया को आपको अगर ढूंढना है तो काफ़ी नीचे स्क्रॉल करना पड़ेगा, क्योंकि इंडिया में आज के समय पेट्रोल के prices among the world's highest हैं। हमारे हर राज्य में वैसे प्राइसेस अलग हैं, मगर ऑन एवरेज आप अगर कैलकुलेट करने की कोशिश करो तो ऑन एवरेज प्राइस रफली है अराउंड 93 टू 94 रुपीज़। अच्छा, तो इंडिया में पेट्रोल के प्राइसेस इतने ज़्यादा और वेनेजुएला, ईरान, यहाँ पे ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं खोड़ियों के दाम पे पेट्रोल क्यों बिक रहा है? देखो, हर देश की यहाँ पर अपनी प्रॉब्लम्स है। ईरान और वेनेजुएला पर, ईरान बाय the way आपको पता होगा, यहाँ पे आपको मिलेगा ईरान और यहाँ पे है वेनेजुएला, और इन दोनों देशों पर यूएस ने लगा रखे हैं सैंक्शंस कि ये कंट्रीज तेल किसी को भी नहीं बेच पाएंगे, और इसलिए चाइना को छोड़ के दुनिया का कोई भी देश इन दोनों कंट्रीज से ऑयल परचेस नहीं करता। चाइना भी थोड़ा बहुत जो करता है तो बहुत चोरी छुपे इनडायरेक्ट तरीके से करता है, ओपनली चाइना भी यहाँ पर, अ, यूएस को चैलेंज नहीं करता। तो सिंस ये दोनों देश जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं, इनके पास बहुत सारे रिजर्व हैं ऑयल के। अब ये जो ऑयल है प्रोड्यूस तो कर रहे हैं, रिफाइन भी कर रहे हैं, पेट्रोल बना रहे हैं, उसका डीजल बना रहे हैं, तो इसको बेच तो पा नहीं रही है, तो अपने ही देश में इसकी खपत हो रही है, इसलिए पेट्रोल के दाम यहाँ पर बहुत ज़्यादा कम है। दूसरी बात यह है कि यूएस ने पचासियों और टाइप के सैंक्शन दोनों कंट्री में लगा रखे हैं, जिससे इनकी इंडस्ट्री बिल्कुल कोलैप्स कर चुकी है। तो जो पेट्रोल और डीजल की डिमांड है इंडस्ट्री लेवल पर, वो ही बहुत ज़्यादा कम है। यहाँ पे आज के समय वही आदमी सुखी है जिसके पास कुछ पैसे हैं और एक अच्छी बाइक है। ना ये तो हमने बात करी है यहाँ पर ईरान और वेनेजुएला की। अब इंडिया में ऑयल के प्राइसेस का कम्प्लीटली डिफरेंट केस है। हमारे यहाँ ऑयल के प्राइसेस बहुत ज़्यादा है। इवन चाइना को आज के समय आप अगर देखो तो चाइना में ऑयल के प्राइसेस रफली है 77 Indian rupees for one litre. India के इतने ज़्यादा क्यों है? इसका बहुत ही सिंपल आंसर है, बहुत ही ज़्यादा टैक्स इम्पोज किया जा रहा है इंडियन कंज्यूमर्स पर पेट्रोल और डीजल के लिए, और इसका सोल्यूशन ही कुछ हद तक दो तरीके से आएगा। एक तो होगा इंटरनल सॉल्यूशन जिसमें हम टैक्स का सिस्टम थोड़ा सा चेंज करें। दूसरा यहाँ पर यह है कि इंडिया को जियोपॉलिटिक्स में कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स लेने होंगे जिससे हमारे पास ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी आए ऑयल परचेज करने के लिए। क्योंकि अभी के लिए आप अगर देखो तो फॉर एग्जांपल अगर किसी स्टेट में ऑयल बिक रहा है अराउंड हंड्रेड रुपीज़, तो हंड्रेड रुपीज़ में से साठ रुपये तो होता है टैक्स, और फिर बाकी जो तीस रुपये है वो बेस प्राइस है पेट्रोल का, जो एक्चुअली एज ए कंज्यूमर उसको पे करना चाहिए अगर कोई टैक्स उस पर ना लगे। और बेस प्राइस पर टैक्स लगाने वाला इंडिया अकेला देश है दुनिया में जो 260% लगाता है बेस प्राइस पर टैक्स। इसलिए इंडिया में पेट्रोल इतना ज़रा महंगा है, क्योंकि जब आप पेट्रोल परचेज करते हैं तो पहले तो आप पे करते हो उसका बेस प्राइस जो हो गया करीब तीस पैंतीस के आसपास, फिर आप उस पर पे करते हो एक्साइज, उसके ऊपर आप पे करते हो स्टेट का वैट, वैल्यू एडेड टैक्स, फिर कुछ माइन्यूट परसेंटेज जो ट्रांसपोर्ट की कॉस्ट है वो भी आप पे करते हो। अभी के लिए इसका एक सोल्यूशन ये डिस्कस किया जा रहा है कि क्यों ना पेट्रोल और डीजल को, बेसिकली पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को हम जीएसटी के अंडर ले आए। अभी के लिए आपको पता होगा कि पेट्रोल और डीजल जीएसटी के अंडर आते नहीं हैं, और इसके बारे में हमारे जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर हैं इन्होंने हाल ही में स्टेटमेंट भी दी है कि bringing petroleum products under GST ये एक बहुत ही अच्छा मूव होगा। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि पेट्रोल और डीजल को आप अगर जीएसटी के अंडर लाते हो तो इससे लोगों को बेनिफिट कैसे होगा। देखो जीएसटी में अभी आप अगर देखो तो चार मेन स्लैब्स हैं। यहाँ पे आप देखोगे एक तो है जीएसटी स्लैब ऑफ पाँच परसेंट, फिर बारह, फिर अठारह परसेंट और फाइनली ट्वेंटी एट परसेंट। जीएसटी को इंट्रोड्यूस किया गया था जुलाई एक दो हज़ार सत्रह में। तब से लेकर अब तक एक बार भी petrol diesel इनमें से किसी भी स्लैब में नहीं आया, क्योंकि पेट्रोल और डीजल जीएसटी के अंडर है नहीं। अगर हम जीएसटी के अंडर petrol diesel को लाते हैं तो ये डेफिनेटली आएगा जीएसटी स्लैब ऑफ 28% के अंडर, और इसके ऊपर भी सरकार बहुत सारा सेस भी लगाएगी ताकि सरकार का जो ओवरऑल रेवेन्यू है ये कम ना हो। एक और पॉसिबिलिटी ये भी है कि ऑल टुगेदर petrol diesel के लिए सरकार एक नया जीएसटी स्लैब ही बना दे, वो भी हो सकता है। मगर इससे फायदा ये होगा कि पूरे देश में पेट्रोल और डीजल के दाम हो जाएंगे सेम। अभी के लिए क्या है कि कुछ स्टेट्स हैं जहां पर petrol diesel के दाम बहुत ही ज़्यादा है, पेट्रोल के स्पेशली। फॉर एग्जांपल आप अगर देखो तो राजस्थान और मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में बाय the way इस वक्त देश में सबसे ज़्यादा फ्यूल के प्राइसेस हैं। और ओवरऑल अगर हम बात करें तो राजस्थान सबसे ज़्यादा वैट लगाता है, वैल्यू एडेड टैक्स लगाता है ऑन पेट्रोल। जी हाँ, ये भी आपको बताना चाहिए कि जो वैट है ये सेंटर नहीं लगाता, वैट का जो रिजीम है हर स्टेट में आपको मिलेगा डिफरेंट। तो राजस्थान और मध्य प्रदेश में वैट बहुत ज़्यादा है, बाकी स्टेट्स में थोड़ा सा कम है। तो इसलिए आपको दिखेगा कि कुछ राज्य हैं इंडिया में जहां पर पेट्रोल कुछ हद तक सस्ता है और कहीं पर पेट्रोल काफ़ी ज़्यादा महंगा है। तो इसलिए बताया जा रहा है कि अगर petrol diesel जीएसटी के अंडर आ गया तो पूरे देश में petrol diesel का होगा एक ही रेट। तो मतलब कि खुश होंगे तो सब लोग इकट्ठा खुश होंगे, दुखी होंगे सब लोग इकट्ठा दुखी होंगे। मगर फाइनेंस मिनिस्टर ने यहाँ पर यह कहा है कि इनके हिसाब से ओवरऑल आप अगर कैलकुलेट करोगे तो पेट्रोल और डीजल के दाम पूरे देश के लिए काफ़ी हद तक नॉर्मलाइज होंगे और ज़्यादातर आबादी के लिए कम हो जाएंगे अगर petrol diesel को हम जीएसटी रजीम के अंडर ले आते हैं। यहाँ पे आप देखोगे इनकी स्टेटमेंट है कि bringing petrol diesel under GST regime could help in lowering fuel prices. अब ये कर क्यों नहीं देते, फिर कर लो इमीडिएटली। देखो इसके लिए ऑब्वियसली बात है जीएसटी काउंसिल में बैठना होगा, काफ़ी इसमें चेंजेस चाहिए होंगे, राज्यों से बात करनी होगी कि राज्य और सेंटर किस तरीके से टैक्स आपस में बांटेंगे, क्योंकि सेंटर के भी टैक्स हैं कि फ्यूल सेल से उनको लाखों करोड़ों का टैक्स चाहिए, स्टेट्स के भी टारगेट है, तो यहाँ पे एक सहमति बना पाना काफ़ी ट्रिकी होगा। तो एक बार अगर सहमति यहाँ पर बन जाती है तो लोगों को इससे कुछ रिलीफ मिलेगा। मैं ये नहीं कह रहा कि जो पेट्रोल के दाम ऑन एवरेज अभी 93 हैं ये गिर के 80 हो जाएंगे, मगर डेफिनेटली इससे पाँच सौ रुपये का कुछ रिलीफ ऑन एवरेज हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। नाउ ये तो हो गया इंटरनल स्टेप जो मेरे हिसाब से बहुत ही जल्द दिया जाएगा, जब चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर और फाइनेंस मिनिस्टर दोनों ही कह रहे हैं कि ये हमको करना चाहिए, तो इवेंचुअली ये कर ही देंगे। नाउ दूसरा स्टेप जो इंडिया को उठाना होगा वो है इंटरनेशनल लेवल पर, और वो दूसरा स्टेप है कि फाइनली हमको ईरान और वेनेजुएला से क्रूड ऑयल परचेज करना होगा ताकि इंटरनेशनली क्रूड ऑयल के जो दाम हैं ये थोड़े बहुत कंट्रोल हो। इससे देखो इन दोनों बेचारों का भी भला हो जाएगा, हमारा भी यहाँ पर भला होगा। और इंडिया एक्चुअली जब से जो बाइडन पावर में आए हैं, ट्रंप की तो एक सिंपल पॉलिसी थी, वो थे बहुत ही ज़्यादा एंटी ईरान एंटी वेनेजुएला, तो उनसे बातचीत कर पाना इस इशू को लेकर काफ़ी मुश्किल था। बाइडन की पॉलिसी ऑल टुगेदर डिफरेंट है, वो काफ़ी अंडरस्टैंडिंग है ईरान की नीड्स को लेकर, वेनेजुएला को लेकर काफ़ी सॉफ्ट है। उम्मीद जताई जा रही है कि ऑलमोस्ट इसी साल एक ना एक देश को, या तो वेनेजुएला को या तो ईरान को, ये कुछ रिलीफ देंगे सैंक्शन से, और जैसे ही ये होता है इंडिया यहाँ से ऑयल परचेज करना स्टार्ट कर देगा। इससे ऑब्वियस सी बात है कि डिमांड सप्लाई की गेम है, इन दोनों कंट्रीज से जब सप्लाई बढ़ेगी ऑयल की इन द इंटरनेशनल मार्केट, तो ओवरऑल जो ऑयल के दाम हैं ये भी अपने आप कम होंगे। क्योंकि बाय द वे अभी के लिए मैं आपको बता दूं कि ऑयल के जो दाम हैं ये इंटरनेशनली बहुत ही ज़्यादा आर्टिफिशियल हैं। आर्टिफिशियल मतलब कि जो ओपेक देश हैं, प्राइमरली आप कह सकते हैं सऊदी अरेबिया, यूएई और कुछ और जो गल्फ देश हैं, ये सब रशिया के साथ मिलकर ऑयल की प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा कम कर रहे हैं ताकि ऑयल के दाम आर्टिफिशियल तरीके से बहुत ज़्यादा बढ़ जाएं। मैं आपको ये बता दूं कि जिस दिन ईरान और वेनेजुएला पे सैंक्शंस हट गए, इनका जो ऑयल है मार्केट में आ गया, अचानक से आप देखेंगे कि इन कंट्रीज के सामने भी कंपटीशन बढ़ जाएगा, ये भी अपनी प्रोडक्शन बढ़ाएंगे। आप इमीडिएटली देखेंगे कि ऑयल के प्राइसेस फिर से क्रैश कर सकते हैं and it will be great for countries like India. और इसलिए हम देख रहे हैं कि ऑलमोस्ट हर दो हफ्ते में हमारी तरफ से एक स्टेटमेंट आती है from a high level officer या फिर मिनिस्टर, जहां पर हम यूएस को एक मैसेज सेंड करते हैं कि इंडिया की रिफाइनरीज बिल्कुल ईरान का ऑयल परचेज करना चाहेंगी अगर सैंक्शंस ईज हो जाते हैं। ये हाल ही में स्टेटमेंट दी है एचपीसीएल के चीफ ने। एचपीसीएल ऑफ कोर्स सरकारी कंपनी है। उसके पहले आप अगर देखो तो धर्मेंद्र प्रधान इंडिया के पेट्रोलियम मिनिस्टर, इन्होंने भी ओपनली ये कहा है कि इंडिया बहुत बेताब है, इंडिया कीन है कि जल्द से जल्द यूएस इंडिया को अलाउ करे कि हम ऑयल परचेज कर पाएं फ्रॉम ईरान एंड वेनेजुएला। ये स्टेटमेंट थी हमारे पेट्रोलियम मिनिस्टर की कि एज ए बायर, इंडिया एक बायर है mainly, as a buyer I would like to have more buying places, I should have more destinations to go to for purchasing oil. तो इसके लिए एक तरफ तो इंडिया धीरे धीरे बात कर रहा है यूएसए, और इन द फ्यूचर आप देखेंगे कि इवन टू प्लस टू मीटिंग के दौरान भी इंडिया ये इशू उठा सकता है, और पॉसिबिलिटी ये भी है कि क्वाड के मीटिंग में भी इंडिया ये इशू रेज कर सकता है विद यूएस कि अब टाइम आ चुका है कि आप ईरान और वेनेजुएला पर जो ये सैंक्शंस हैं ये लिफ्ट कर दो। उसके अलावा आप अगर देखो तो इंडिया अपने इंटरनेशनल क्लाउड का पूरा यूज कर रहा है ताकि ओपेक देश ऑयल प्रोडक्शन और कम करके आर्टिफिशियल तरीके से क्रूड ऑयल के दाम ना बढ़ाएं। हाल ही में आपको पता होगा कि इंडिया ने लिटरली फोर्स किया सऊदी अरेबिया को और ओपेक कंट्रीज को कि आप लोग एशियन जो आपका बास्केट है वहां पे ऑयल के दाम नहीं बढ़ाओगे, इंटरनेशनली चाहे बढ़ा दो। और हुआ भी यही, एशिया के जो दाम है ऑयल के, क्रूड ऑयल के, ये बढ़े नहीं हैं, दुनिया भर में बढ़ गए हैं। तो इन द फ्यूचर अगर इंडिया में फ्यूल आ जाता है अंडर जीएसटी और ईरान और वेनेजुएला पर जो सैंक्शंस हैं ये रिमूव किए जाते हैं, तो अपने आप देखोगे कि ईरान वेनेजुएला में भी जो ऑयल के प्राइसेस हैं ये भी तीस रुपये पचास रुपये के आसपास पहुंच जाएंगे, और इंडिया में जो प्राइसेस हैं ये भी सौ रुपये से कम होकर कुछ एट्टी या फिर सेवेंटी के आसपास आ जाएंगे, which is a win win situation for everyone. So वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स कौन प्रिपेयर करता है। ये इंडेक्स बेसिकली ये बताता है कि कौन सा देश कितनी जल्दी ट्रांजिशन कर रहा है फॉसिल फ्यूल बेस्ड एनर्जी से ज़्यादा रिन्यूएबल और ग्रीन सोर्स ऑफ एनर्जी पर। तो यहाँ पे आप अगर देखोगे सही उत्तर यहाँ पे है option B, World Economic Forum prepare करता है एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स। और जो 2020 का इसका लेटेस्ट इंडेक्स था इसमें आप अगर देखो तो रैंक वन है स्वीडन की और इंडिया की यहाँ पर रैंक है सेवेंटी फोर्थ। तो ये है एंड इस वीडियो का। Thanks for listening and as always God bless you all.